आधी अधूरी नॉलेज से जाओगे तो आपको पाँच, दस, पंद्रह हज़ार रुपये से ज़्यादा कहीं नहीं मिलेगा। और दस साल भी आप बिता दोगे तो मुश्किल से मुश्किल पाँच हज़ार बढ़ जाएंगे आपके। इसलिए एक अकाउंटेंट के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है सीखना। वो सीखता रहेगा, जहाँ उसका सीखना बंद हो गया उसका करियर वहीं रुक गया। Hello my students, how are you? BCom के सभी स्टूडेंट, आज बात करने वाला हूँ BCom के बाद आप क्या, कौन कौन सी जॉब्स आप सबके लिए हैं। बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो BCom के तुरंत बाद Job पाना चाहते हैं, जो चाहते हैं कि सर एज ए BCom मुझे Job करनी है तो मेरे लिए क्या सही रहेगा, कोई परफेक्ट सा तरीका बता दीजिए। आज आपके लिए बेहतरीन वीडियो लेकर आया हूँ। आज मैं बात करूँगा डायरेक्ट आफ्टर BCom फ्रेशर अगर आप हैं तो ये आपके लिए Job अपॉर्चुनिटीज़ हैं, इनमें आप जा सकते हैं। और कुछ जॉब्स ऐसी भी हैं जिसके लिए आपको पर्टिकुलर एक डिप्लोमा कर लेना है जो उस Job से रिलेटेड है, जैसे वो सिक्स मंथ का, वन ईयर का, after that you can get a job there, ठीक है। सो अगर आप एक BCom स्टूडेंट है, वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए और चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम आपके लिए बेस्ट करियर अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड कराते हैं और साथ में एग्जाम टिप्स भी। तो दोस्तों आपके सामने है top ten jobs for BCom graduate freshers. बात यहाँ पे फ्रेशर्स की है क्योंकि आज की डेट में हम कहीं भी Job के लिए जाते हैं तो वहाँ पर तीन चीज़ें सबसे पहले मांगी जाती है। आपके पास डिग्री कौन सी है, आपका रिज्यूम और साथ में आपके पास वर्क एक्सपीरियंस। और इन तीनों के होने के बावजूद भी हमें स्टेप बाय स्टेप स्ट्रगल करना पड़ता है। लेकिन अगर आप इन फील्ड में जाओगे जो मैं आपके लिए लेकर आया हूँ, इसमें सबसे अच्छी बात यह कि स्ट्रगल बहुत माइनर सा है। आपको स्टार्टिंग से यहाँ पर अप्लाई करना है। इस सभी फील्ड्स में डिमांड ज़्यादा है, सप्लाई कम है, इसलिए मैं कह रहा हूँ, इसलिए मैं आपके लिए लेकर आया हूँ। चलिए, सो जो पहली Job आती है वो है अकाउंटिंग एंड ऑडिटिंग। देखो आज की डेट में अकाउंटिंग ऑडिटिंग की मैं बात करता हूँ तो आप कहोगे सर इतने सारे अकाउंटेंट हैं, मैं कहता हूँ आपका कहना सही है, इतने सारे अकाउंटेंट हैं, लेकिन बिजनेस भी तो उतने ही बढ़ रहे हैं। Modi ji make in India के बारे में रोज़ाना नई नई स्कीम्स लाते रहते हैं, ठीक है ना। उसके बेसिस पे नए नए बिजनेस स्टार्टअप्स बढ़ रहे हैं। तो जितने स्टार्टअप्स बढ़ेंगे उतने ज़्यादा अकाउंटेंसी भी बढ़ेगी। और ऐसे में अकाउंटेंट, एक अकाउंटेंट तो सब कर नहीं सकता, इसलिए यहाँ पर ज़रूरत होगी मल्टीपल लोगों की। इसके लिए आप सबका इसमें स्कोप है। BCom स्टूडेंट, इसीलिए अगर आप देखो एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ, खाली BCom सीख के या BCom करने के बाद कहीं पर भी Job के लिए जाओगे तो वो आपको रखेंगे नहीं, क्योंकि आपने केवल BCom किया है। लेकिन अगर आप ये कह सकते हो कि मैंने BCom किया है लेकिन मुझे BCom के साथ साथ इस चीज़ की भी नॉलेज है, आपको Job एकदम से मिल जाएगी। अगर आप एक अकाउंटेंट बनना चाहते हैं तो आपको, अगर आप अभी एक BCom स्टूडेंट हैं, अभी की अभी स्टडी के साथ साथ BCom करते करते आपको कंप्यूटर सीख लेना चाहिए, आपको अकाउंटिंग बेसिक सीख लेना चाहिए, जो अकाउंटिंग का सॉफ्टवेयर होता है टैली है, बिजी है या और है ना, उसको आपको सीख लेना चाहिए, मार्क वगैरह के नाम से आते हैं, तो ये आपको सीख लेना चाहिए। अगर आप सीख लेते हो तो आपको Job मिल जाएगी। Job मिलेगी आपको किसी ट्रेडर के यहाँ पर, सीए के यहाँ पर, टैक्स लॉयर के यहाँ पर, या किसी सीनियर एडवोकेट के ऑफिस में, या फिर किसी पर्टिकुलर प्राइवेट लिमिटेड कंपनी में। जी हाँ दोस्तों, जितना बड़ा बिजनेस होगा, देखो मैं आपको एक चीज़ समझाता हूँ, प्रैक्टिकल सी बात। मैंने मार्केट में पाँच से छः साल अकाउंटिंग की है।
बारह से तेरह साल मैं एजुकेशन फील्ड में हूँ। अब उसके साथ साथ जो चीज़ें कॉमर्स में मैंने सीखी हैं वही मैं आपके सामने लेकर आता हूँ। अकाउंटिंग और ऑडिटिंग की बात करें तो आपके लिए जो फर्म आती है वो आता है सीए हो गया, या कोई टैक्स का लॉयर हो गया, ठीक है, या कोई फर्म होगी, या फिर कोई कंपनी होगी प्राइवेट लिमिटेड, ठीक है दोस्तों। अब इन सब में देखो मैं बताता हूँ, जितना बड़ा ये फर्म होगी उतने ज़्यादा वहाँ अकाउंटेंट होंगे। कोई छोटी फर्म होगी वहाँ पे एक ही अकाउंटेंट से काम चल जाता है। कहीं पर क्या होता है सीनियर अकाउंटेंट, जूनियर अकाउंटेंट, उसके नीचे पार्ट टाइम वाला अकाउंटेंट, ऐसे रखते हैं। रीज़न क्योंकि इससे क्या होता है, काम जल्दी होता है और हर एक बंदा एक चीज़ का स्पेशलिस्ट बन जाता है कि भाई इस बंदे का काम है बिलिंग करना, इस बंदे का काम है जितनी भी अपनी एक्सपेंसेस मैनेज करना, इस बंदे का काम है कैश को मैनेज करना, बैंक की डीलिंग करना। जितनी बड़ी फर्म होगी उतनी ज़्यादा अकाउंटेंट होंगी, तो जॉब की कहीं परवाह नहीं है, कोई कमी नहीं है बिल्कुल भी, ठीक है। आपके पास बस अकाउंटिंग की नॉलेज होनी चाहिए। आधी अधूरी नॉलेज से जाओगे तो आपको पाँच दस पंद्रह हज़ार रुपये से ज़्यादा कहीं नहीं मिलेगा, और दस साल भी आप बिता दोगे तो मुश्किल से मुश्किल पाँच हज़ार बढ़ जाएंगे आपके, लेकिन आपका करियर वहीं पर ही थम जाएगा। इसलिए एक अकाउंटेंट के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है सीखना। वो सीखता रहेगा, जहाँ उसका सीखना बंद हो गया उसका करियर वहीं रुक गया। अब समझिए मेरी बात को, इन सभी फर्म में आपको जॉब मिल सकती है। आपको बस पहले एक शर्त है कि आपको B.Com के साथ साथ सीखना है अकाउंटिंग, कंप्यूटर सीखना है, एक्सेल सीखना है, देन उसके बाद आप इन सभी फर्म में अप्लाई कर सकते हैं। जॉब के लिए बहुत सारे ऐप्स आते हैं, अगर आप कहेंगे तो मैं उस पर भी वीडियो बना दूंगा। वो ऐप्स पर आप जाएंगे तो आपके लोकेशन के हिसाब से आपको जॉब मिल जाती है, या फिर आप किसी सीनियर अकाउंटेंट से भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, वो आपको काम दिला सकता है। Second one is tax advisory services. दोस्तों आज की डेट में मैं आपको बताना चाहता हूँ, अगर आपको टैक्स की नॉलेज है, एग्जाम्पल के तौर पर आपने जीएसटी का कोई पर्टिकुलर डिप्लोमा ले लिया, ठीक है, आपने जीएसटी का एक डिप्लोमा आता है जिसमें गुड्स एंड सर्विस टैक्स की इंफॉर्मेशन दी जाती है, साल भर का डिप्लोमा होता है, B.Com के साथ भी कर सकते हैं, B.Com के बाद भी कर सकते हैं, ठीक है ना। इसके अलावा अगर आपको टैक्स की अच्छी खासी नॉलेज है तो आप अपना कोई ऑफिस बना सकते हो, यानी कि अपनी कोई सर्विसेज प्रोवाइड करा सकते हो। आज की डेट में बहुत सारे ऐसे बिजनेसमैन हैं जिनका बिजनेस बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं है, वो अपना अकाउंट या तो खुद ही कर लेते हैं या उन्होंने कोई सस्ता सा अकाउंटेंट रखा हुआ है। अब ऐसे में जब बात आती है टैक्स की, इनकम टैक्स लॉ की, सेल टैक्स लॉ की, तो उन्हें उसकी कमी महसूस देती है। वो लोग बड़े-बड़े सीए अफोर्ड नहीं कर सकते, तो उन्हें ज़रूरत होती है सर्विस कंसल्टेंसी की जो उन्हें गाइड करे। जैसे किसी का कोई सेल टैक्स में केस फंस गया, उसको कैसे सुलझाना है, पता वो केस कैसे होता है। मैं आपको एग्जांपल देता हूँ। मान लीजिए कोई माल आपका आ रहा था कहीं से और उस माल का बिल सही नहीं था, माल जो है पकड़ा गया, ठीक है जी, और माल पकड़ा गया सेल टैक्स डिपार्टमेंट की तरफ से। अब उसके लिए आपको उस केस को लड़ना पड़ेगा। ये वो केस होते हैं जिसके लिए कोर्ट में नहीं जाना होता, लेकिन इनका सेपरेट कोर्ट होता है, वहाँ होती है सुनवाई।
या फिर आपने इनकम टैक्स रिटर्न डाली, पता लगा इनकम टैक्स रिटर्न में आपके कुछ गड़बड़ आई, सेल टैक्स रिटर्न डाली उसमें कोई गड़बड़ आई, तो आपके लिए डल गई यहाँ पर एक केस डल गया, तो उसके लिए आपको वहाँ पर जाना पड़ेगा, हाजिरी लगानी पड़ेगी, कागज़ आपके चेक होंगे, तो ये सब चीज़ें रहती हैं। और इन सब चीज़ों के लिए कौन हेल्प करता है? टैक्स एडवाइज़र। और जो ये टैक्स एडवाइज़र होते हैं ये बेसिकली जनरली होते तो हैं BCom और एलएलबी करने वाले। अगर आप BCom के साथ एलएलबी कर लेते हो, साथ में इसका भी काम स्टार्ट कर देते हो तो अच्छी बात है। या फिर आप BCom के साथ साथ टैक्स की नॉलेज अच्छी रखते हो, जैसे income tax BCom second year में बहुत सारे बच्चे उसे केवल रट्टापिकेशन करके निकाल देते हैं, लेकिन जो बच्चे उसे समझते हैं वो आगे जाके टैक्स की फील्ड में अच्छा काम करते हैं। ये प्रैक्टिकल सी बात है। और यहाँ पे देखो जो टैक्स एडवाइजरी सर्विसेज है ना, इसके ऑफिसेज होते हैं बहुत सारे, वहाँ पे आप एज ए फ्रेशर भी जॉब कर सकते हो। ये कहकर कि मुझे बी, मैं B.Com स्टूडेंट हूँ, वहाँ पे आपने B.Com में थोड़ा सा भी पढ़ा है तो वो आपको रख लेंगे, क्योंकि आपको कुछ तो नॉलेज होगी और आप स्टार्टिंग से ही ले सकते हो। इसलिए मैंने कहा है कि आज मैं B.Com Freshers के लिए जॉब बता रहा हूँ, तो आप कोई भी सर्च करें आसपास अपने, वहाँ पे जाके अप्लाई कर सकते हैं। सीखते रहेंगे, तनख्वाह बढ़ती रहेगी। नेक्स्ट आता है फिनेंशियल सर्विसेज। दोस्तों अगर मैं फिनेंशियल सर्विसेज की बात करूँ, इसके अंदर आ जाते हैं बैंक, इसके अंदर आ जाते हैं लोन डिपार्टमेंट्स, इसके अंदर आ जाते हैं इंश्योरेंस डिपार्टमेंट, ठीक है जी। बेसिकली तो ये तीन ही होते हैं और ये तीन प्राइवेट ज़्यादा होते हैं। तो अगर इन तीनों में से किसी फर्म में आप जाके सिंपली जॉब ले सकते हो, अगर आप एक B.Com फ्रेशर हो। वो बात सही है कि आपको ज़्यादा अच्छी सैलरी नहीं मिलेगी, लेकिन ये उनके लिए है जिनको इंस्टेंटली जॉब चाहिए और वो फ्रेशर है। आप जैसे मैं बताऊं, बैंक की अगर बात करूं, HDFC बैंक है, ICICI बैंक है, एक्सिस बैंक है, there is a lot of bank there, उन सभी बैंक में आप जाके अप्लाई कर सकते हैं, वहाँ पे आपको मिल जाएगा, ठीक है। आ, आपको यहाँ पर जॉब मिल सकती है, क्लर्क की जॉब मिल सकती है, आपको लोन डिपार्टमेंट में जॉब मिल सकती है, आपको मार्केटिंग की जॉब मिल सकती है, सेल्स एग्जीक्यूटिव की जॉब मिल सकती है B.Com के बेसिस पर। उसके अलावा कुछ लोन फर्म्स होती है, जैसे मुथूट फाइनेंस है या इंडस्ट्रियल बैंक है और है, ये सब लोन फर्म में भी आपको काम मिल जाता है। सो इंश्योरेंस में आज की डेट में प्राइवेट कितने सारे इंश्योरेंस आ चुके हैं, ये आप भी जानते हो, बिरला लाइफ इंश्योरेंस, ये वो दुनिया भर के, वहाँ पे आपको इमीडिएट काम मिल जाता है। सबसे Easy जॉब है सेल्स की एंड मार्केटिंग की। आप कोई भी फ्रेशर जाके ले सकते हो। आपको उसके लिए करना क्या होगा, किसी मिडरर से तो मत ही मिले, आप इस तरह की किसी फर्म में जाकर पता कर सकते हैं वहाँ पे रिसेप्शन पे कि क्या कोई जॉब खाली है, आपको डायरेक्ट मिल सकती है। बस दोस्तों क्या होता है कि अगर आप एक फ्रेशर हैं तो आपको टारगेट बेस्ड जॉब मिलती है, जिसमें आपको कहा जाता है कि आपको सैलरी इतनी मिलेगी, लेकिन आपको इतना काम करके देना होगा। अगर आप देते हैं तो सैलरी आपकी बढ़ेगी, अगर आप नहीं देते हैं तो फिर हमें विचार करना पड़ेगा आपको निकालने के लिए। ये होती हैं जॉब्स। आपने देखा होगा बहुत सारे लड़के अभी अभी B.Com किया है, अभी अभी एम कॉम किया है, टाई वाई लगा के अपना बाबूजी बने घूम रहे हैं। वो अच्छे तो लगते हैं लेकिन उनकी सैलरी इतनी अच्छी नहीं होती। लेकिन आप अगर मेहनत करते रहोगे तो इसी फील्ड से ही लोग वो भी होते हैं जिनकी एक एक लाख रुपए सैलरी होती है। इसलिए कह रहा हूँ अपनी फील्ड चुनो, आगे बढ़ो।
नेक्स्ट बात करते हैं कमर्शियल बैंकिंग। जैसे मैंने बताया उसी में ही जो फिनेंशियल सर्विसेज मैंने आपको बताई, अब बात करते हैं सेपरेट बैंकिंग की। कमर्शियल बैंकिंग में जैसे एग्जांपल के तौर पे मान लीजिए मैंने बैंक्स ले लिए, प्राइवेट बैंक, ठीक है दोस्तों। प्राइवेट बैंक के लिए एक डिप्लोमा भी आता है जिसका नाम होता है डिप्लोमा ऑफ बैंकिंग, ठीक है। ये एक साल का डिप्लोमा होता है। अगर इसे आप BCom के बाद कर लेते हैं तो आपको बैंक में एक अच्छी खासी जॉब मिल जाती है जिसकी सैलरी पंद्रह बीस हज़ार होगी और एक परमानेंट जॉब होगी। लेकिन अगर आप एज ए फ्रेशर डायरेक्ट जाके अप्लाई करना चाहते हैं तो उसके दो तरीके हैं। आप किसी भी प्राइवेट बैंक की ऑफिशियल वेबसाइट पे जा सकते हैं, जैसे H D F C bank jobs, I C I C I bank jobs, Axis bank jobs, उनकी सेपरेट करियर के नाम से वेबसाइट होती है, H D F C career, I C I C I bank career. वहाँ पे वो जॉब्स रिक्रूटमेंट करते हैं, वहाँ पे जाके अप्लाई कर दो, या फिर अपने लोकल ब्रांच में जाके भी आप डायरेक्ट कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, वहाँ पे आपको जॉब मिल सकती है। नेक्स्ट होती है इंटरनेशनल बैंकिंग। दोस्तों इंटरनेशनल बैंकिंग में भी बहुत स्कोप है। अगर आप बेसिकली इंटरनेशनल बैंकिंग का डिप्लोमा आता है, अगर आप वो कर लेते हैं, या आपने BCom ऑनर्स कर रखा है इंटरनेशनल बैंकिंग के साथ, तो आपको जितने इंटरनेशनल बैंक काम करते हैं, जैसे हमारे देश में सिटी बैंक है, ठीक है, बहुत सारे और बैंक होते हैं, उनमें पर्टिकुलर आपको जॉब मिल सकती है। कुछ डीलिंग में भी जैसे एक एग्जिम करके बैंक्स होते हैं, एक्सपोर्ट इंपोर्ट बैंक, ठीक है। उसके अलावा जो करेंसी एक्सचेंज का काम होता है, जिस तरह के डिपार्टमेंट्स हैं वहाँ काम आपको मिल जाता है। लेकिन ये सब जो मैं बता रहा हूँ ये सब रिलेट करते हैं बैंक से ही। तो जितने भी हमारे आसपास आपको बैंक दिखते हैं, प्राइवेट बैंक, मैं गवर्नमेंट बैंक की बात नहीं कर रहा हूँ, वहाँ पे तो जॉब का प्रोसीड्योर सिंपल सा है, मैं वीडियो बना चुका हूँ उस पर। मैं बात कर रहा हूँ प्राइवेट बैंक की। प्राइवेट बैंक के मतलब बहुत सारे जोन होते हैं और हर एक जोन में एलिजिबिलिटी अलग होती है, हर एक जोन में जॉब के लिए अलग क्राइटेरिया होता है। लेकिन BCom के बाद मैक्सिमम जॉब में आप जॉब ले सकते हो। उसके लिए आपको अपना सही तरीका बता, बस एक बात ध्यान रखें, किसी भी ऐसे लोगों से सावधान रहें जो आपको लगता है कि ये बिचौलिया है, वो कहेगा मैं आपकी जॉब लगवा दूंगा, आप मुझे बस सैलरी का, फर्स्ट सैलरी का तीस परसेंट दे देना, आप मुझे पाँच हज़ार रुपये दो, मैं आपकी जॉब लगवा दूंगा। ऐसे लोग कुछ नहीं करते, उन लोगों से सावधान रहें। Last one is insurance services, जैसे मैंने आपको बताया। अब ये जो मैं बता रहा था आपको यहाँ पर फिनेंशियल सर्विसेज, उसी का ही पार्ट है ये तीनों, ठीक है। इंश्योरेंस सर्विसेज में आपको इंश्योरेंस एजेंट की जॉब एकदम से मिल जाएगी। कौन सी जॉब है दोस्तों? इंश्योरेंस एजेंट। जी हाँ, इंश्योरेंस एजेंट में जैसे मैं इंश्योरेंस की बात करूँ, health insurance, car insurance, assets insurance, vehicle insurance, है ना, कमर्शियल इंश्योरेंस, लाइफ इंश्योरेंस, इन सब के लिए होता है। अब जो जो गवर्नमेंट जॉब होती है, मतलब एल आई सी वगैरह की, उसका तो एग्ज़ाम होता है। लेकिन प्राइवेट जॉब के लिए प्राइवेट किसी कंपनी में या एल आई सी की आप डायरेक्ट एजेंट भी बन सकते हो कि एग्ज़ाम होता है उसे देकर प्राइवेटली, ठीक है।
उसके लिए आपको I R D आप जानते होंगे, ठीक है ना। I R D A जो है वो इंश्योरेंस के लिए एक अथॉरिटी है, इंश्योरेंस रेगुलेटरी डेवलपमेंट अथॉरिटी। उसके अकॉर्डिंग ही हमारे ऑल ओवर इंडिया की सारी इंश्योरेंस कंपनी काम करती हैं। रूल रेगुलेशन वही बिल्डअप करते हैं और वही उसको कंट्रोल करते हैं, ठीक है। तो आप उसके अकॉर्डिंग इंश्योरेंस एजेंट के तौर पर काम कर सकते हो। स्टार्टिंग से आपको सैलरी प्लस एक अच्छा खासा कमीशन मिल सकता है। ये एक फील्ड वर्क जॉब होती है जो आपको इंस्टेंटली मिल जाएगी। अगर आपको ऑफिस में जॉब करनी है तो उसके आपके पास कोई स्पेशलाइजेशन होना चाहिए। तो दोस्तों नेक्स्ट बात कर लेते हैं टेली कम्युनिकेशन सर्विसेज एंड बीपीओज। अब मैं आपको बताता हूँ बीपीओ क्या होता है। आप इसे साधारण भाषा में समझेंगे तो ये होता है कॉल सेंटर। कॉल सेंटर जब से कोरोना आया है कॉल सेंटर का काम घर से हो गया है, क्योंकि उसमें कंपनी का खर्चा बचता है, जिसे कहते हैं वर्क फ्रॉम होम। बहुत सारी जॉब्स इसमें करना क्या होता है, ये दो तरह की सर्विसेज होती हैं। इसे कुछ लोग बीपीओ बोल देते हैं, कुछ लोग टेली कम्युनिकेशन सर्विसेज बोलते हैं, कुछ लोग टेली कॉलिंग बोल देते हैं, कुछ लोग कस्टमर सर्विस एग्जीक्यूटिव बोल देते हैं, और जो अमेजन है वो इसको बोलता है VCS, virtual customer services. अब आप कहोगे सर आपको इतनी नॉलेज है, भाई हमारी फील्ड यही है, इसलिए हमने एक सेपरेट चैनल बनाया है जिसका नाम है दोस्तों SBJ जॉब्स अड्डा। अगर आपको जॉब चाहिए तो आप आज ही उस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। उस चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर इसी चैनल के होम पेज पर ही मिल जाएगा, या फिर आप यूट्यूब पर जाकर सर्च कर सकते हैं SBJ, ध्यान से सुन लीजिए, SBJ space jobs space ADDA Adda. इस चैनल को आज ही सब्सक्राइब कर लें। यहाँ पर डेली एक से दो वीडियोस आती हैं जिसमें आपको जॉब्स बताई जाती है, part time job, full time job, work from home jobs. अब जैसे जितनी भी कॉल सेंटर, बीपीओज या आपको वीसीएस की जॉब्स आती हैं, कल भी मैंने दो वीडियो अपलोड की है, आज भी मैंने मॉर्निंग में एक वीडियो अपलोड की है, ठीक है, वो जाके आप देख सकते हैं, वो थी डाटा एंट्री की जॉब। तो आप सबके लिए मैं, और अभी भी दो जॉब्स मेरे पास आई हुई हैं, उनकी वीडियो बनानी रह रही है। दोस्तों डेली अपडेट्स आती हैं, लिंक वगैरह सब प्रोवाइड किए जाते हैं। आप B.Com करते करते भी जॉब में अप्लाई कर सकते हैं, ट्वेल्थ पास के लिए भी जॉब्स हैं मेरे पास उस चैनल पर। हमारी एक टीम मेंबर का काम यही है जो ये सर्च करते हैं कौन सी जॉब आई है और वो हम आप तक पहुंचाते हैं। तो ये जॉब्स आप कर सकते हो, इसके लिए कोई एक्सपीरियंस की ज़रूरत नहीं होती। B.Com करते करते भी कर सकते हो, B.Com के बाद भी कर सकते हो। डायरेक्ट बस आपको एक इंटरव्यू क्रैक करना होता है। आपका जो कम्युनिकेशन स्किल है, बोलने का लहजा, थोड़ी बहुत इंग्लिश आनी चाहिए, है ना। कुछ जॉब्स ऐसी हैं जिसमें इंग्लिश की भी ज़रूरत नहीं होती, तो उसके लिए आपको यहाँ पर जो इसकी सैलरी स्टार्टिंग पंद्रह से बीस हज़ार के बीच में होती है। नेक्स्ट आता है मैन्युफैक्चरिंग सर्विसेज। दोस्तों मैन्युफैक्चरिंग सर्विसेज में आ जाती है जैसे फैक्ट्री आ गई आपकी, ठीक है, या फिर इंडस्ट्री आ गई। अब इंडस्ट्रीज़ में आपको डायरेक्ट जॉब मिल सकती है, क्योंकि आपको पता है अगर कोई फैक्ट्री है, कोई कंपनी है, कोई इंडस्ट्री है, वहाँ पे डिफरेंट डिपार्टमेंट्स होते हैं। क्लिनिकल डिपार्टमेंट से लेकर एक जिसे कहते हैं फोरमैन तक। फोरमैन कौन होता है? जो मशीन चलाता है, ठीक है। उसके अलावा हेल्पर होता है। अब ये तो वो जॉब्स हैं जो कोई भी कर सकता है, लेकिन आपके लिए वहाँ पे जॉब होगी क्लर्क में, यानी कि ऑफिस स्टाफ में। तो इन सभी कंपनीज़ में, इन सभी मैन्युफैक्चरिंग सर्विसेज में जॉब मिल जाती है ईजीली, क्योंकि उन्हें बहुत सारे वर्कर्स की ज़रूरत होती है। तो आपके पास पास कोई फैक्ट्री है, कोई मैन्युफैक्चरिंग फर्म है, वहाँ पे आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। बाकी जॉब भी मिल जाती है। जैसे एक अभी रिसेंटली एक ऐप चल रहा है जिसका नाम है हीरो, ठीक है। उस ऐप पे कंसल्टेंसी सॉरी कंस्ट्रक्शन एरिया की जॉब मिल जा रही है। वहाँ पे लिखा हुआ है डेली पे फीस के हिसाब से भी है जॉब, मंथली सैलरी के हिसाब से भी है। Next one is government services. अब दोस्तों अगर BCom आप कर चुके हो और फ्रेशर हो, उसके बाद जॉब चाहिए तो गवर्नमेंट जॉब भी है आपके पास, जिसमें आप बैंक की जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हो, आप एसएससी के लिए जा सकते हो, आप रेलवे के लिए जा सकते हो, आप जो फोर्सेज होती हैं उसके लिए जा सकते हो। ये बेसिकली तीन चार एरिया ऐसे हैं जहाँ पे आपको पुलिस के लिए आप जा सकते हो। बस क्या होता है, कुछ पोस्ट में आपको फिजिकल फिटनेस चाहिए होती है और कुछ पोस्ट में आपको एक्सीलेंस चाहिए होता है मैथ्स में, इंग्लिश में। अभी आपको देखना है कि आप इनमें से किस फील्ड को समझते हो अच्छे से। And the last one is, अगर मैं बताऊँ आपको अदर सेक्टर टू इंक्लूडेड, अगर मैंने यहाँ पर लिया, जैसे ऑटोमोबाइल्स है, हॉस्पिटैलिटी है। हॉस्पिटैलिटी जानते हो ना, होटल इंडस्ट्री में आ जाता है, और कुछ लोग इसको हॉस्पिटल समझ लेते हैं। मैंने मैंने होटल बोला, होटल इंडस्ट्री में बहुत जॉब है। मीडिया के में भी जॉब्स मिल जाती हैं, काफ़ी एरिया है। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में भी फील्ड्स में जॉब मिल जाती है। तो मेन बात यह है कि अगर आप ये कहें कि BCom करके मैं एक ग्रेजुएट क्या हूँ, जॉबलेस हूँ, तो ये बिल्कुल गलत होगा। दोस्तों आपके लिए इतने एरिया मैंने बता दिए हैं। अब आपको अपने इंटरेस्ट के हिसाब से कमेंट करके बताना है कि आपको किस फील्ड में जॉब चाहिए। हम उसके रिगार्डिंग आपको और आगे बताएंगे डिटेल्स में, ये तक भी बता देंगे कि कहाँ जाके आपको जॉब मिलेगी, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, क्योंकि जितना इतना एक्सपीरियंस तो ले चुके हैं कि आपको इसमें गाइड कर सकते हैं। That's why we create this channel. Thank you very much.